नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों। एक हिंदी में कहावत है कि जब बो पेड़ बबूल का तो आम कहां से पाई। बीजिंग, China 2022 में ओलंपिक्स की मेजबानी के लिए तैयार है। जो वैश्विक स्तर पर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, स्पोर्ट अथॉरिटीज हैं, वो चाहती हैं कि इन सब का बॉयकॉट कर दिया जाए। इन सब का मतलब बीजिंग की जो ओलंपिक्स हैं और साथ ही साथ बहुत सारे जो अलग गेम्स जो China में खेले जाने हैं इस साल के अंत में, अगले साल 2022 में, उन सब का बॉयकॉट कर देना चाहिए। ऐसा क्यों है, करते हैं चर्चा। साथ ही साथ मैं ये आपको बता दूं कि China में जिस तरीके की सरकार है, किस तरीके है मुझे पता नहीं, लेकिन कम से कम मैं ये जरूर कह सकता हूं कि डेमोक्रेटिक यानी लोकतांत्रिक सरकार तो नहीं है। वहां व्यक्ति को अपने विचार, अभिव्यक्ति, इन सब को व्यक्त करने की पूरी तरीके से आजादी नहीं है। और इसी चीज का आधार बना के इन सभी अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशंस ने ये कहा है कि हमें China में अगली बार होने वाले सभी के सभी खेल आयोजनों पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, उनका बॉयकॉट कर देना चाहिए। ऐसा क्यों है, क्या हुआ, ऐसा क्या टिपिकल चीज आई? एक्चुअली बहुत टिपिकल चीज आई है, अच्छी खबर नहीं है। करते हैं चर्चा। नाम है मेरा ऋषि सुधांशु पांडे, प्राउड इंडियन। और China जो कर रहा है उसका परिणाम उसे मिल रहा है, ये सबको पता होना चाहिए और China को भी पता होना चाहिए। और बाकी सब चीजें आपके साथ बातें करने और आपकी चर्चाओं, आपके जो डाउट्स हैं उनको क्लियर करने के लिए है। न्यूज है कि WTA suspends tournaments in China amid concern for Peng Shuai. देखिए, उच्चारण के लिए मैं माफी चाहता हूं क्योंकि मैं मैंडरिन को बहुत अच्छे तरीके से नहीं जानता, तो कोई भी व्यक्ति है इसका सही उच्चारण मुझे बता दे तो बहुत अच्छा होगा। Peng Shuai मेरे हिसाब से पेंग हुआई भी उच्चारण हो सकता है। चलिए चलते हैं न्यूज़ पे। उच्चारण से ज़्यादा व्यक्ति के साथ जो हुआ है वो महत्वपूर्ण है, बहुत ही सेंसिटिव, संवेदनशील इश्यू है। यूपीएससी में कैसे जुड़ा हुआ है, दो एग्जाम्पल्स हैं कि वल्नरेबल सेक्शंस के साथ जिस तरीके का लॉज और मैकेनिज्म बना हुआ है, प्रोटेक्शन और बेटरमेंट किया जा सकता है, उसमें आप डायरेक्ट एग्जाम्पल के रूप में इस चीज को ले सकते हैं। आ, हमारे यहाँ एक कानून भी है भारत सरकार द्वारा बनाया गया, sexual harassment of women and work place prevention prohibition and redressal act in 2019। साथ ही साथ 2018 में जेएस वर्मा जो कमेटी थी sexual harassment at work place, उसकी भी चर्चा आप इसके माध्यम से कर सकते हैं, उसके लिए भी उदाहरण आप यहां से ले सकते हैं। एथिक्स में केस स्टडी में भी इस चीज को आप कोट कर सकते हैं जिसकी मैं चर्चा करने जा रहा हूं। WTA suspend tournaments in China over Peng Shuai controversy. Next sports star है, टेनिस डॉट कॉम है, बहुत सारे अलग अलग स्पोर्ट्स, बीबीसी है, डेडलाइन है, सबने मिरर है यूके, उसने भी इस चीज को लिया, वॉयन ने भी इस चीज को कवर किया। Point is all WTA events in China including Hong Kong, मतलब हांगकांग में भी जो इवेंट होने वाली उन सबको शामिल करके उन्हें सस्पेंड कर दिया गया indefinitely. According to Women's Tennis Association WTA chairman and CEO Steve Simon द्वारा। साइमन ने कहा है कि एक स्टेटमेंट में कि his decision was based on Chinese officials lack of openness in the aftermath of the tennis player Peng Shuai sexual assault claim against a prominent Chinese government official. अब ये प्रोमिनेंट चाइनीज ऑफिशियल कौन है ये मैं आपको बताता हूं, बट उससे पहले देख लीजिए कि Peng Shuai जी 35 उम्र की हैं, उन्होंने अपनी इस तरीके की सूचना दी सोशल मीडिया पे और पिछले तीन वीक से वो गायब हैं, किसी को नहीं पता कहाँ हैं। जैक मा का भी एक ऐसा उदाहरण जो काफी समय तक सोशल मीडिया और जो पब्लिक व्यू है उससे बाहर रहे, तो उसके बाद एकदम से आया तो बहुत सारी चीजें बदल गई थी। जो Peng Shuai जी हैं उन्होंने एक मैसेज के थ्रू सोशल मीडिया पे बताया कि China के फॉर्मर वाइस प्रीमियर, आप ये देखिए वाइस प्रीमियर बहुत बड़ी पोस्ट होती है, Zhang Gaoli had sexually assaulted her. ये आरोप लगाने के लिए पहले तो मैं आपको बता दूं बहुत ज्यादा हिम्मत चाहिए एक डेमोक्रेटिक कंट्री में अपनी जगह, और China तो एक पूरी तरीके से डेमोक्रेटिक कंट्री है ही नहीं, लोकतांत्रिक देश है ही नहीं, तो वहां पे इस तरीके का आरोप लगाया जाता है तो इसमें कितनी सच्चाई है कितनी झूठ है ये तो इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चलेगा। लेकिन मैं इनकी हिम्मत को दाद देता हूं, बहुत बड़ी हिम्मत की है उन्होंने इस तरीके की बात करने की। और चूंकि उन्होंने आरोप लगाया और उसके बाद से वो गायब हैं, तो स्टीव साइमन साहब जो उन्होंने WTA के प्रेसिडेंट, उन्होंने कहा है कि severe reservation that Peng was free, safe and not subjected to intimidation, कि भैया उन्हें कैसे श्योर हो कि वो सेफ है, सिक्योर है, मुक्त है, और बड़ी ही चिंताएं उन्हें पेंग के बारे में। पेंग जी का क्लेम जो है elicit no response from Zhang, जिनके ऊपर उन्होंने आरोप लगाए थे कि जेंग गाओली जो वाइस प्रीमियर रहे हैं 2018 में, जिन्होंने रिजाइन कर दिया था, और the Chinese government and the matter has been barred from direct debate on China's strictly regulated internet. आपको पता ही होगा, इसलिए मैंने कहा कि पूर्ण तरीके से लोकतांत्रिक यानी डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, तो वहां पे इस पर चर्चा भी नहीं हो पा रही, ना चर्चा की जा रही है। तो इस तरीके की जो वहां जो ह्यूमन राइट्स है उनका कितना ज्यादा वायलेशन होता है, क्या हो रहा है, ये सब चर्चाएं यूएस यूके सब बोलते हैं, लेकिन एक्शन लेने के टाइम पे WTA को मैं हैट्स ऑफ करूंगा कि उन्होंने एक स्ट्रिक्ट एक्शन तो लिया। इस तरीके के एक्शन उसके साथ साथ जो स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका ये कहना कि 2022 में होने वाले सभी आयोजनों को कैंसिल या फिर उनको बॉयकॉट किया जाए, एक बहुत बड़ा हिम्मत का कदम है।
China जब वो बात ना करने देना चाहता है, ना ही वो बात को उजागर करना चाहता है, पूरी बात को दबा देना चाहता है, ऐसा इस खबर से हमें पता चल रहा है कि भैया चाइनीज गवर्नमेंट ने भी कोई रिप्लाई नहीं किया और जेंग ने भी कोई रिप्लाई नहीं किया, और जो महिला आरोप लगाने वाली थी वो काफी समय से गायब है। तो इस तरह की गतिविधि होना अपने आप में बहुत सारी चीजें स्पष्ट तो करती हैं, लेकिन क्या परिणाम होता है वो भी देखना है। साथ ही साथ जो साइमन साहब हैं उन्होंने ये भी कहा कि I don't see how I can ask our athletes to compete there when Peng Shuai is not allowed to communicate freely and has seemingly been pressured to contradict her allegation of sexual assault. सीधी सीधी बात है, ऐसा इनका कहना है कि भैया उस पर प्रेशर लग रहा है कि भैया आप अपनी जो शिकायत आपने दर्ज कराई है उसको आप बाहर निकाल दो, उसको हटा दो, उसको समाप्त कर दो, क्योंकि वाइस प्रीमियर बहुत बड़ी पोस्ट होती है। अभी शायद हो सकता है आपको समझ नहीं आ रही, बहुत मतलब अभी देखिए नेशंस की टॉप थ्री पोस्ट या फोर पोस्ट में से इनमें से एक आ जाती, क्योंकि वो ऑल्दो रिजाइन कर चुके हैं फिर भी वो काफी शक्तिशाली हैं इस समय, और जो पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम है वहां पे सिंगल पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम है, तो ऐसी वहां पे अथॉरिटीज बहुत ज्यादा रहती हैं। तो उनके ऊपर साइमन साहब का कहना है कि उनके ऊपर इस तरीके का प्रेशर लगाया जा रहा है। Given the current state of affairs, I am also greatly concerned about the risk that all the our players and staff could face if we were to hold events in China. उन्होंने तो साफ साफ ये तक कह दिया कि 2022 में अगर China में कोई इवेंट की जाती है तो जब वहां पे टॉप लेवल के ऑफिशियल्स ऐसा कर रहे हैं तो बाकी लोग कैसा क्या करेंगे और हमारे जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनके साथ किस तरीके का व्यवहार होगा, हम इसके बारे में सोच भी नहीं सकते। हम कैसे रिस्क लें इन सब चीजों को। वी आर ग्रेटली कंसर्न्ड, हमें बहुत चिंता है इस बात की। The announcement comes as Beijing prepares to host the Winter Olympics in February, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी दो महीने बाद, तीन महीने बाद ही फरवरी में विंटर ओलंपिक China में होने वाले हैं। साथ ही साथ China का जो ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है वो सब उससे पूरी तरीके से अवगत है, सारी दुनिया उससे अवगत है। International rights organisation and other have called for a boycott of the Beijing Olympics. सब ने ये बात कही कि भैया बीजिंग में जो ओलंपिक्स होने वाले हैं उनको आप बॉयकॉट कर दो। अब देखते हैं कि जो सरकारें हैं वो अपने व्यक्तिगत या फिर निजी हितों को छोड़ के मानव अधिकारों पे कितना ध्यान देती है, यही सोचने की बात है। पूरी दुनिया इसी केंद्र पर टिकी हुई है कि भैया केवल राष्ट्र अपना हित देंगे, देखेंगे, अपनी ज़रूरतें पूरी देखेंगे कि यह जो मानव जाति है पूरे संसार में जो लोग हैं उनके कल्याण की बात देखेंगे। आप अपना जो ओपिनियन है, अंत में आपका क्या ओपिनियन है कि China में इस तरीके की चीज़ें बैन कर देनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।